अब आपको देखेंगे आज की इस वीडियो में आपके लिए लेके आए हैं बेस्टी पार्ट सेकंड ये का सेकंड पेपर है जिसमें बेर इंपॉर्टन कोश्चन लेकर आए ठीक है बट आपको हिंदी में समझाया जाएगा ठीक है आप इसके इसको समझते रहेगा ठीक है पहले कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं पहले कोश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे जल्दी से शेयर करेंगे क्लास को और वीडियो को लाइक करना बिलकुल ना मुलें बच्चो ठीक है तो देखेंगे पहला कोशन दिया है या जीवास्म हमेशा होते हैं तो जीवास्म हमेशा कैसे होते हैं जल्दी से बताएंगे राइट आं तो नहीं है यानि कौन जीवास्म नहीं है यानि कौन जीवास्म नहीं है तो जल्दी से राइट आंसर देंगे उसमें और प्रस्ट और जो युश्म है कि आपके लिए दो पार्ट में इसको डिवाइट कर दे रहें ठीक है तो फास्ट यूनिट और 2nd unit भाग नंबर 1 में आएगी और 3rd और 4th unit जो है वो भाग नंबर 2 में आएगी वीडियो ठीक है तो बच्चो अगरा नेश्ट कोईशन देख लेते हैं कि अपर नेश्ट कोईशन क्या है जल्दी से किलास को शेर करेंगे बच्चे वह जल देखेंगे बच्चो इसमें राइट आंसर वह बहे हैं रहने बाला है सब्सक्राइब बिलत इस में से इस में से और आपका हुआ इस नम्बर ए डोडो ठीक है डोडो हमारा राइट आंस रोगा अगला एक लेश्ट क्या है लगभक कितने अरब बर्स पूरव जीवन की उत्पत्ती हुई थी लगभग कितने वर्स पूर जीवन के उत्पति हुई थी जल्दी सी बताएंगा राइट आंसर इसमें क्या होगा बच्चो राइट आंसर कौन सा रहने वाला है तो इसमें देखेंगा जो राइट आंसर को बच्चो क्या होगा ऑप्शन नमबर बी ठीक है साड़े तीन सा केरा में था जल्दी सी बताएंगा राइट आंसर इसका क्या होगा बच्चो जल्दी से राइट आंसर क्या रहेगा तो देखेंगा बच्चो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नमबर बी ठीक है क्या होगा ऑप्शन नमबर बी होगा पहली जो एक हमारा राइट है जल्दी से तो देखेंगे इसमें हमारा option होगा हमार राइट रहेगा इसमें से कौन सा रहेगा इसमें से को सीन हो आप की कि अजयें घ्वाशन भिंआ के जनक जल्दी से बताएंगे इसमें पिनजी लेख इंड ले geben की खोज की थी जल्दी से बताएंगे जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहने वाला बच्चों तो देखेंगे इसका राइट आंसर बताएंगे जल्दी से राइट आंसर बताएंगे जल्दी से देखें गले अंगे आंसर होगा होगा पहारत किस रीम का भाग है जलदबी से बताइंगे राइड ऊंसर कैं रहने वाला है इसका यहीं स्टैमा तो देखेंगे इसका यम्रोब होगा और क्या होगा आपसर नंबर ऐ ठीक है और नाच कोश्चिन बाली और लाबॉप के मद जलो सा इसका क्या होगा गाण हूगा तो देखेंगे इसका डाइज़़ांसर होगा ओपसर नमबर प्लेश्च मारा एंशोर पर होते हैं किसी यूग में डाएनोसोर चरम पर होते थे जलिए से रहने वाला है जल्दी से बताएंगे तो देखेंगे इसका जएका क्या है गिलनता है जल्दी से राइट अंसर बताएंगे गहां गया है धुर्भी बर्क से मिला जीवासमा इसंका है जलदी सिर्ट कीरा कि देखेंगे ममत मैं मंध हमारी ट्रवगा ठीकर बच्छो अग्हारा बच्चो कि गई पहुत है शुव तो देखेंगे इता है और यह बूप। जल्दी से बताएंगे तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वच्छो वो हमारा क्या रहेगा पांच महा काल, खंडों के नाम लिखिए, ठीक है, तो इसमें क्या करना है, पांच महा खंडों के नाम लिखना है, ठीक है, तो इसमें देखेंगे, कौन-कौन सा हो जाएगा, सेनो जो भुझाएगा मिजो जोएगो जाएगा पायलिओ जोएगो जाएगा प्रोटे रोई जो जो जाएगा और आर्कैुएगो जाएगा ठीकै कोन न्होंस हो जाएगा लिक्क पता दे रहे हैं टी नोग्यास्मद नोग्रो मेसो जो एक कामा पैलियो जो एक कामा प्रोटेरो जो एक प्रोटेरो जो एक कामा आर्क जो एक ठीक है कामा आर्क जो एक ठीक है यह है अगरा देखेंगे नेश्ट कोशन नेश्ट कोशन क्या है सीनो जो एक कालखंड का प्रारम कब हुआ था तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सेवन इन्टू इसका आंसर हो जाएगा 7.0 into 10 to power 7 ठीक है 10 to power 7 बर्थ पूल यह इसका राइट आंसर होगा बच्चो ठीक है अगरा नेश्ट कोशन क्या है आस्ट्रेलियं परिमंडल के दो विस्ष्ट जन्तू के नाम लखी तो इनके जो दो विस्ष्ट जन्तू है वो कौन से हो जाएगे कंगारू तथा बांबेट क्या हो जाएगे कंगारू क्या होता है जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे तो देखेंगे 5668 बर्ट कितना होता है 5568 ठीक है यह होता है इसका अरदकाल ठीक है अगला देखेंगे सेंड़ यूट आब बच्चों वीडियंट में आते हैं साथ अब तरण यह हमारा राइट आंसर रहेगा ठीक है अगरा नेस्ट कोश्चन इसको जरूर देखें पूरी वीडियो को देखें लाश्ट तक देखें ठीक है तो देखेंगे नेस्ट कोश्चन क्या है हमारा नेस्ट कोश्चन दिया है हेकल का पुर्णावर्ति का सिध्धान्त है कि कौन सा आउस्ट रहेगा इसमें से तो इसमें देखेंगे हमारा राइट आंसर जो होगा पर क्यों होगा आउस्ट नमर बी कि जीव का जीवन इतिहास विकास को प्रभावित करता है यह हमारा राइट प्रभेतन कासिदान्त फवोड़ी ने दिया उन्होंने कारें संफादित किया कौन सा किया था जल्दी है रहेंगा राइट आंसर इसका है बच्चों जल्दी से बताएंगे तो देखें इसका जो राइड आंसर होगा वहाएट से टिक है आईनो थोरा लेमार कियाना, ठीक है, क्या होगा, आईनो थोरा लेमार कियाना, ठीक है, यह हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है, अगला नेश कोश्य है, लेमार के कि अनुसार उपार्जित लेक्ष्णों की बंसानुगति का जैब विकास में कोई महत्व नहीं है, यह कहा था इसने कहा था जल्दी से बताएंगे right answer क्या होगा इसमें जो right answer ही वह कै रहने वाला है? तो देखेंगे इसका right answer रहने वाला है वो क्या है? ओप्सनबर ए ठीक है? Charles Darwin ने कहा था किस ने कहा था? Charles Darwin ने ठीक है? Orange question । जब विकास के लिए पृतिपादित लैमार्क के सिध्धान्त की कुंजी है कि पृतेग जीव कैसा होता है जल्दी से बताएं कि राइट अंसर क्या रहेगा इसका आपसन नमर 20 का राइट रहेगा ठीक है पृतरक पीड़ी में अर्जित लख्षर वाला होता है ठीक है अगला नेश्ट कोशन देख लेते हैं नेश्ट कोशन क्या है नेश्ट कोशन आपका दिया है जैब विकास का आधुनिक संसलेश्ट आत्मक सिध्धान्त आधारित है तो किस पर आधारित है जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका इसका राइट आंसर जल्दी से बताएंगे सानबर Isra interesting गला लिए जैब विकास के प्रमान मिलते हैं किसके दोरा मिलते हैं इसका राइट या गा तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बंचो वह कहा है झाएगा Option ब्रोडिकी की द्वारा भी मिलते हैं तो आपसन नमर क्या रहेगा हमारा डी राइट अंसर रहेगा ठीक है अगला नेश पूश्चन जैब विकास के आधूनिक संस्राइब स्थात्मक सिध्धान्त के आधार पर निम्न में से कौन सा कारक विकास के लिए उतरदाई है तो रा रहते हैं यानि की तीनों रहते हैं तो हमारा राइट अंसर क्या होगा और नेश पूश्चन इंगले सब्सक्राइब साथ में देखते रहेगा ठीक है नेश क्या रहने वाला हमारा निम्न में से कौन लैमार्क के सिध्धानत का भाग नहीं है तो जल्दी से बताएंगा रा राइट अंसर क्या होगा तो देखेंगे इसमें इस में तो राइट अंसर क्या होगा और इसमें से लौगा बीरितsol और नबर सी ठीक है किया होका फटता वी डोन की योगित्म की उतरजीवता का सिध्धानत काौरग कि यद्ध्ध कि ता ठासा चिस सबताएंगा राइट क से क्या होगा तो देखें कि आम सब्सक्राइब कर दिए जी ऑपर्फिशन का सिद्धान को पृतिपादित किया इसने पृतिपादित किया था जल्दी से पताएंगा यहां प्रति का सिधैन्त्र प्रतिबादित किसं ने किया था जल्दी से बताएंगे जल्दी से बताएंगे राइट आप ब्रति का क्या रहेगा तो जल्दी से क्या रहेंगा इसमें इसमें से डाइड आंब्यों प्रती सब्धिकर का अर्थ है इसमें से डाइड रहेगा थेरए गोड़ ल्क्र नंबर जीव का बरगी करण में इस्थान ठीक है जीव का बरगी करण में इस्थान यह हमारा राइट आंसर रहेगा ठीक है अगला नेश कोश्चन नेश कोश्चन क्या है नेश कोश्चन दिया है डार्वन के अनुशार जाती की उत्पत्ती डार्वन के अनुशार जाती की उत्पत्ति आधारत है ठीक है तो जल्दी से बताएंगे राइट अंसर बताएंगे तो देखेंगे इसमें जो राइट अंसर होगा वो क्या रहेगा option number a ठीक है एक समों के जीवों तथा दूसरे समों के जीवों में शंगर सबाता बरण ये परिवर्तन के कारण होता है ठी लगार फिर अगला नेक्टरार्शन देख लेते हैं और परिवर्तन होता हैrí back तो जिने से हैँ मारा right answer क्या होगा तो देखेंगे हमारा right answer होगा option number b ठीक है रे चीजप बिकास घिए जेब विकास मारा right answer होगा ठीक है अगरर नेशन question क्या है यदि कैलाती है जल्दी से बताएंगे wrong answer क्या रहने वाला श्रेंगे तो देखेंगे इसका जो right answer है वाई क्या रहेगा option number A जाती उद्भवन इसका right answer होगा ठीक है जाती उद्भवन इसका right answer रहेगा इंगलिस वाले student देख रहेगा साथ साथ में very important question रहने वाले है ठीक है very very important question रहने वाले है आपकी इस वीडियू में तो देखेंगे नेश्ट कोश्चन देखेंगे नेश्ट कोश्चन देखेंगे नेश्ट कोश्चन देखेंगे कि दिया है नेश्ट कोश्चन उत परिवर्तन है ठीक है उत परिवर्तन है तो इसमें क्या आंसर रहेगा इसमें क्या आंसर रहेगा हमारा तो देखेंगे इसमें उत्परिवतन अधिकांस तहा होता है पिरकृति में होने वाला उत्परिवतन अधिकांस तहा होता है तो इसमें से राइट आंसर क्या होगा इसमें से राइट आंसर हमारा क्या रहेगा जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे तो देखेंगे इसमें जो हमारा right answer होगा, option number D, ठीक है, उदाचीन अथवा हानिकारक, ये हमारा right answer होगा, ठीक है, अगला next question, peripetus, किस के सयोजन है, किन के सयोजन है, ठीक है, तो peripetus, किन के सयोज़न है, right answer क्या होगा, जल्दी से बताएंगे, right answer क्या रहने वाला है, तो देखिंगे इसका राही चृशन रहोगा होगा क्या होगा Option No. C ठीक है एनलेड़ बाजर थो पोड़ा का यह हमारा राइड धैच रोगा ठीक यह हमारा राइद रहोगा होगा अग्ला ॥ कोशन देख लेते हैं द्रूशं तो जोग कि रहेने वाला है थिए एक कोई सरवब्र बूंद किसने खोजी है तो कोई सरव जो यहाद से जल्दी से बताएंगा राइट त्यावन से इसका किया रहेने वाला है बचो तो देखेंगे इसका राइट आंसर है क्या है ऑसन नंबर ए ठीक है ऑप किसने खोजी वो पे रिनने ठीक है यह अर्मार राइट अंसर रहेगा option number A ठीक है English वाले student साथ साथ में देखते रहेगा English वाले student जबूर देखते रहेगा क्योंकि video जो है वो English में नहीं है बट आपको PDF जो है वो English में प्रॉबाइट कर आई आएगी ठीक है तो देखेंगे जो राइड आंसर रहेगा वो क्या रहेगा option number A ठीक है समझाद अंग का किसका है समझाद अंगा अगरा next question देखेंगे next question क्या है next question दिया है जीवन की उत्पत्ति हुई 여기서 की उजबन की उच्पत्य हुई किस पर चल्दी से बताएं गे राइट ऑंसर क्या रहे गा इसमें से राहई आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है तो देखेंगे हमारा राय रहने वाला है वो क्या है और सो निमबर सी अधि शागर के जल्मिति अगला नेश्व कोईशन नमबर 8 ठीक है चौदा सो 507 चौदा सो 50 शी हमारा राइट अंसर रहे कर ठीक है और अगला नेश्पॉश्ट्ट क्या दिया है जैविक जाती की अब धारणा किष्ट ने प्रस्तुत की इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा जल्दी से रहेंगे सभी बच्चे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से अगला नेस्ट कुछन दीया है हमारा नियोपी लाइना किसके मद्ध सह्यों कड़ी है जल्दी से बताएंगे नियोपी लाइना जो है वो किसके मंद्र सयोजग कड़ी है जल्दी से बताएंगे किन किन के बीच की कड़ी है यह राइट आंसर रहेगा इसका राइट आंसर कौन सर रहेगा देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा क्या रहेगा ऑप् परिमाड है, तो कौन सा है, राइट आंसर, इसका क्या होगा, जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर क्या होगा, इसका, तो देखेंगे, इसका जो राइट आंसर होगा, पर क्या होगा, आप्सा नमबर D, उपरोग तो सभी, ATP, जीवद्रब, कामा, ट्रिप्शिन, ये तीनो पक्षियों के किस प्रकार के आंग है जल्दी से राइट उस नेख लेक ले है नियस्ट के दो अफसेसी आंगों के नाम नाम Dasukle के दो दूसरा हो जाएगा इपटिक्स ठीक है पहला क्या हो जाएगा अकल अकल दो जाएगा यह जाएग आग अगर चेस्ति वृत्ति कै कौन से अब धारना मैलेट ने प्रेस्टत की तो इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा होगा इसमें से हमारा कौन सा राइट आंसर होगा तो इसमें देखेंगे हमारा जो राइट आंसर होगा है क्या होगा जीनो टिपिक क्लस्टर जाती अब धारना ठीक है कौन सा हो जाएगा जीनो प्रस्तुत की तो हो जागा जीनोटिपिक कलिस्टर अब धारान ठीक है अगला नेश्ट कोशन दिया है एक जीन पूल वाले अंतर पर जननिये जन्तू को क्या कहते हैं जल्दी से बताएंगे राइट अंसर इसका कह रहेगा इसका राइट अंसर कह रहेगा तो देखेंगे इसका आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा ऐसी समरिष्टी ठीक है एक जाती कहलाती एक जाती कहलाती ठीक है यह राइट आंसर रहेगा हमारा ठीक है अगला नेश्ट कोशन दिख लेते हैं नेश्ट कोशन क्या दिया है इस question दिया है बीज मैन ने किस प्रियोग के आधार पर लैमार्क बाद का प्रियोग किया तो जल्दी से इसका right answer क्या होगा इसका right answer क्या होगा देखेंगे इसका right answer होगा अनेक पीडियों तक चुहों की पूँच काटने का प्रियोग ठीक है तो क्या होगा कि अने एक कि पीडियों तक कि क्यों हो की कि कूछ काटने का विरूद ठीक है यह हमारा राई डान रोगा ठीक है तो बच्चो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो किर्पे करके लाइक करेगा शेर करेगा ठीक है और आप अगर हमाई चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो हमाई चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करेए जो कि हमारे आने वाली वीडियो जो है आप तक सबसे पहले पहुचे ठीक है और इस किराज को पूरा देखिएगा क्योंकि बेर इंपॉर्टन कोश्चन लाए हैं हम आपके लिए ठीक है फर्स्ट और सेकेंड ली यूनिट जो है वह हमने आपको लिए इस वीडियो में करवाने वाले हैं ठीक है और इसका जो पीडियोफ है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिक दे दिया है आप पीडियोफ को बहां से डाउनलोड कर सकते हैं इसके लिए हम एक एप से भी बना रहे हैं जिसको आपको जो है इसका लिंक मिल जाएगा वहां से आप जो है लिंक पे टेश कर करके और आप प्लेश्टोर से उसको डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है तो कुछ ही समय में हमारा एप भी लाउंच होने वाला है उसमें आल वीडियोज सभी मिलेंगी ठीक है वीडियोज और सारे ही वीडियोफ आपको वहां से प्रोवाइड करवा दी जाएगे ठीक है तो जै हैं बच्चो मिलते हैं एक सौर बेर के बाद